पता नहीं एग्ज़ाम किसने बनाया है। ये एग्ज़ाम नहीं, जीना हराम है। सब पढ़ चुकी हूँ, रिवाइज कर चुकी हूँ, पांच बार रिवाइज कर चुकी हूँ, लेकिन तभी भी समझ नहीं आता एग्ज़ाम में इतने गंदे मार्क्स क्यों आते हैं। और जो मेरे जैसे मेहनत भी नहीं करता उसके मेरे से ज़्यादा मार्क्स आ जाते हैं।
हाँ आएगा क्यों नहीं, सिर्फ पढ़ना जरूरी नहीं होता है। परीक्षा में पेपर में कैसा लिखना ही है इस तरीका होता है। जिस तरह से तुम परीक्षा देती है ना, इस तरह से टॉप नहीं तुम करेगी।
तो क्या करूँ दादी जी, मुझे क्या करना चाहिए?
पता है, मोबाइल में हम भक्ति वाला गाना सुन रहे थे, Aaghnya का वीडियो देखा न मैंने, तुम उसके वीडियो देखो, तुमको उसके फायदा होगा।
अरे दादी जी तुझसे ग्रेट हो, निक्की और पूछ पूछ। चलो मैं अभी जाके तुरंत वीडियो देखती हूँ।
देखो।
Hey guys, it's Aaghnya Gupta here and welcome back to my channel. और आज मैं आपको बताने वाली हूँ फाइव अमेजिंग फैक्ट्स, और वो जो है बहुत अमेजिंग है और आपके एग्जाम में भी वो बहुत हेल्प करने वाली है। जैसे जैसे एग्जाम का डेट आ रहा होता है वैसे वैसे टेंशन और बढ़ती जाती है। अजीब अजीब थॉट्स आने लगते हैं कि जो पढ़ी हूँ वो आएगा या बाहर से आएगा, मैं सही से स्कोर कर पाऊंगी कि नहीं, हाईएस्ट स्कोर कर पाऊंगी कि नहीं। और जो एवरेज स्टूडेंट होते हैं जो साल में पढ़ते ही नहीं है, उनके थॉट्स होते हैं कि मैं पास भी हो पाऊंगी कि नहीं। और जो टॉपर होता है उसे टॉप आने का प्रेशर होता है क्योंकि लोगों की बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस उससे जुड़ी होती है। तो मैं आज आपको ऐसे स्टडी हैक बताऊंगी जो आपको हेल्प करेगा अच्छा स्कोर करने के लिए। So let's begin. तो जब आपके पास क्वेश्चन पेपर आएगा, आपको किस तरह से उस क्वेश्चन पेपर को हैंडल करना है, आंसर्स को लिखना है। और आज आपको ये भी पता चल जाएगा कि टॉपर्स एग्जाम को अटेम्प्ट कैसे करते हैं, कैसे लिखते हैं कि एग्जामिनर उसका एक भी मार्क्स नहीं काट पाता। Hack one, how to write answer. Answer लिखने का भी एक तरीका होता है, इसके लिए आपकी राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। मतलब जो आप शब्द लिखोगे ना वो दूसरों को समझ आ जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने आंसर सही लिखा है लेकिन जब टीचर चेक कर रही है तो उसे आपकी राइटिंग ही समझ नहीं आ रही। ऐसे में कॉपी चेक करने वाला इरिटेट हो जाता है और आपके मार्क्स को काट देता है। अच्छे से लिखो, साफ सुथरा लिखो, जैसे एग्जामिनर को समझ आ सके कि आपने लिखा क्या है। आंसर जो लिख रहे हो उसे अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखो, अपने वर्ड्स में लिखो और किसके बारे में लिख रहे हो वो भी समझ आना चाहिए। फॉर्मूला अच्छे से लिखो और इक्वेशन उसी के बेस में लिखो ताकि अच्छे से समझ में आ सके, हर बार आने की जरूरत नहीं है। और कभी कभार तो बच्चे ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि ये क्वेश्चन तो मैंने कल ही पढ़ा था और ये मुझे बहुत अच्छे से आता है, और इसी ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से वो वही क्वेश्चन को गलत कर देते हैं और फिर उसे काट कर करेक्ट करते हैं। और ये गलती नहीं करनी चाहिए, इसे मार्क्स कमाने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अब जो हो गया वो हो गया, लिखा हुआ काटो नहीं। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो एक एक वर्ड को पढ़े। आंसर को साफ सुथरा लिखो, पॉइंट्स में डाल के वन टू थ्री डाल के करो और जो है बहुत अच्छे से करो और एक्सप्लेन करके लिखो। ऐसे करो कि आप किसी को वो टॉपिक समझा रहे हो, उसे समझ आ जाना चाहिए कि उस टॉपिक को एक्सप्लेन कैसे करना है। और अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट याद है तो आप डायरेक्ट लिख लो, क्योंकि एग्जामिनर नॉलेज नहीं लिखते, आपने कितना रट्टा मारा है वो देखते हैं और इस बात को ध्यान में रखना। Hack two, answer each question one by one. तो जैसे ही बेल बजता है, क्वेश्चन पेपर हाथ में आता है, क्वेश्चन पेपर को देखो, बाकी को नजरअंदाज कर दो और ब्लर कर दो अपने आंखों से। ये मत सोचो कि दूसरे बच्चे पढ़ रहे हैं तो मैं क्यों नहीं पढ़ रही हूँ। दुनिया क्या कर रही है उसी को देखते रह जाओगे तो आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस कभी नहीं देख पाओगे। पहला क्वेश्चन पढ़ो और उस क्वेश्चन के हर वर्ड को फोकस करो और उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी आइडियाज आ रहे हो सबको रिवाइंड करो। आपका आंसर आपके माइंड में ही रेडी हो जाएगा। और अब देर किस बात की है, पेन उठाओ और आंसर लिखना शुरू कर दो। ऐसे ही फर्स्ट क्वेश्चन लिख लो और अब सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं। उस क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान से देखो और जो भी आइडियाज आ रहे हैं उसे रिवाइंड करो, आंसर माइंड में बनाओ और पेन उठाकर फिर से लिख डालो। आपको हर क्वेश्चन का आंसर ऐसे ही अटेम्प्ट करना है, बाकी के क्वेश्चन को देखना या पढ़ना नहीं है। जो क्वेश्चन आप पढ़ रहे हो और आपका फोकस उसी क्वेश्चन में होना चाहिए। अब बारी आती है थर्ड क्वेश्चन की, या फिर कोई और क्वेश्चन जो आपको नहीं आ रहा हो तो उसे छोड़ दो और उसे फिर बाद में अटेम्प्ट करो। अगर आप उसी को सोचते रहोगे तो आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा, इसलिए उस क्वेश्चन को छोड़ के आगे के क्वेश्चन को करने में ही भलाई है। ऐसे ही आप फिफ्थ क्वेश्चन करो, सिक्स्थ क्वेश्चन करो, सारे क्वेश्चन कर डालो। अब जब सारे क्वेश्चन लिख दोगे तो फिर लास्ट में उस क्वेश्चन में जाना कि जो आपने छोड़ा था। मान लो आपने थर्ड क्वेश्चन नहीं किया तो उसे फिर से पढ़ो, क्योंकि बोर्ड के एग्जाम तक तो आपको नेगेटिव मार्किंग मिलती ही नहीं है। तो अगर आप उस क्वेश्चन को छोड़ दोगे तो आपके दो मार्क्स कम हो जाएंगे। अगर आपने उस क्वेश्चन का टू द पॉइंट आंसर नहीं लिखा है, लेकिन आपने अपने मन में जो है कुछ आंसर बनाया उस क्वेश्चन के रिलेटेड, तो कुछ ना कुछ मार्क्स तो आपको मिल ही जाएगा। अब बात ये आती है कि इस तरह के क्वेश्चन के आंसर को कैसे लिखें। तो उस क्वेश्चन को तोड़ दो, वर्ड्स को अलग अलग कर दो। अब हर वर्ड पे अपना सबकॉन्शियस माइंड को फोकस करो और सोचो उस वर्ड से रिलेटेड आपके माइंड में क्या क्या आ रहा है, और जो भी इंफॉर्मेशन आपके माइंड में आ रही है उसे कंबाइन करो और आंसर लिख डालो। बस ये होना चाहिए कि आपका जो क्वेश्चन का आंसर है वो उस क्वेश्चन से रेलिवेंट होना चाहिए, ऐसे नहीं कुछ पूछा और और कुछ और लिख दिया। और कभी कभार ऐसा हो जाता है कि याद करते करते एग्जैक्ट आंसर ही याद आ जाता है, और ऐसे करते करते आप वो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो जो आपने छोड़ दिए थे। अब पूरा पेपर कंप्लीट हो गया, अब इससे ज्यादा क्या कर सकते हो। और अभी आपने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट दे दिया है, ये बहुत बड़ी बात है। और अब आपके मन में कोई रिग्रेट नहीं रहेगा, आपका मन खुश रहेगा कि मैंने सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और आप खुशी खुशी घर चले जाओगे। Hack three, don't discuss with your classmate. ये हैक भी बाकी हैक्स की तरह बहुत इफेक्टिव है। आप जब अपना हंड्रेड परसेंट देकर घर लौटते हो, आपका पेपर कैसा गया है ये जो है आपको डिस्कस नहीं करना है अपने फ्रेंड्स से, क्लासमेट से। कोई कुछ भी बोले, कुछ भी पूछे, कुछ मत करो, शांत रहो। उस क्वेश्चन का या उस बात का जवाब मत दो, घर में आओ और नेक्स्ट पेपर की तैयारी करो। एक्चुअली में होगा क्या कि जब आप किसी और के साथ वो पेपर डिस्कस कर लोगे, वो बोलेगा कि ऐसा नहीं है, तुमने गलत लिखा है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि आपका आंसर सही है और उसका आंसर गलत है। ये सवाल आपके माइंड को डिस्टर्ब जरूर कर सकता है। फिर आप नेक्स्ट सब्जेक्ट का जो एग्जाम है आपका, आप उसकी प्रिपरेशन फोकस से नहीं कर पाओगे। अंदर से एक ऐसा कसक रहता है कि अगर मैं ऐसा लिख देती तो ज्यादा अच्छा रहता। सोच सोच के अपना ही दिमाग खराब करोगे, इससे अच्छा किसी से डिस्कस ही ना करो। जब आप पेपर दे कर आओगे ना तो फुल कॉन्फिडेंट रहोगे कि मेरा पेपर बहुत अच्छा गया है और बाकी का पेपर भी अच्छा जाएगा। तब आप फुल एफिशिएंसी के साथ जो है अपने नेक्स्ट पेपर की तैयारी में लग जाओगे। और अगर कुछ डिस्कस करना है ना तो जो नेक्स्ट पेपर है उसके रिगार्डिंग कुछ डिस्कस कर सकते हो। Don't read your question paper. ये सेकेंड लास्ट बहुत ही पावरफुल हैक है। नॉर्मली हम क्लास में क्या करते हैं, बैठे रहते हैं और हमें जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिलता है तो हम उसे रीड करना शुरू करते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसका आंसर हमें नहीं आता और इसकी वजह से हम पैनिक होने लगते हैं और इसका प्रभाव जो क्वेश्चन आता भी है हम वो भी भूल जाते हैं क्योंकि हमने अपने माइंड को डिस्टर्ब कर दिया है। मान लो आपके क्वेश्चन पेपर में 25 क्वेश्चन आए हैं और उसमें सिर्फ आपको 20 क्वेश्चन आते हैं, तो आपका फोकस उस 20 क्वेश्चन जो आपको आते थे उसमें नहीं जाएगा, वो 5 क्वेश्चन जो आपको नहीं आते थे उसमें जाएगा। और डर रहता है कि ये क्वेश्चन तो मुझे आता ही नहीं है, इस क्वेश्चन के मार्क्स तो चला जाएगा और इसके वजह से जो 20 क्वेश्चन हमें आते हैं हम वो भी भूल जाएंगे। अब बात ये आती है कि करें क्या, तो ये टिप को जो है फॉलो करो। जब भी आपके पास क्वेश्चन पेपर आए उसे पढ़ने मत लगो, क्वेश्चन पेपर को सामने रखो, एक डीप ब्रेथ लो, आंखें को बंद करो और उस इंसान को याद करो जिस इंसान का आप बहुत रिस्पेक्ट करते हो और उस इंसान का आपसे जो है बहुत एक्सपेक्टेशंस है कि आप एग्जाम में अच्छे स्कोर जो है अचीव करोगे। वो इंसान आपका दादा दादी, मम्मी पापा, टीचर कोई भी हो सकता है। और इमेजिन करो वो आपको चीयर कर रहे हैं that you can do this, तुम कर सकते हो, तुम चिंता मत करो, मेरा पूरा भरोसा है तुम पर। और अगर आपने इतना कर लिया ना तो आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाओगे कि आप सोच भी नहीं सकते। और अब अपने माइंड में वो चीज रिवाइज करो जो आपने पूरे साल लर्न किया है। अपने माइंड में फास्ट फॉरवर्ड मूवी की तरह प्ले कर लो और बस आप रेडी हो फुल कॉन्फिडेंस के साथ। जो 15 मिनट मिले हैं ना क्वेश्चन पेपर को रीड करने के लिए, उसका इस्तेमाल आप ऐसे करो, आपका समय बर्बाद भी नहीं होगा और अलग से कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अब लास्ट है के लिए मैंने कोई तैयारी या रिसर्च नहीं की है, ये आपको मिलेगी दादी जी के नुस्खे से और इसके लिए आ रही है मेरी रियल दादी जी। तो चलिए अब इनसे ही ले लेते हैं fifth point. Point five, give your hundred percent.
अब सोचने के समय नहीं है, आप पढ़ूँ या नहीं पढ़ूँ, हर हालत में पढ़ना चाहिए। ये लास्ट समय है रिजल्ट का डिसाइड करने का, चाहे पूरे साल पढ़ें या नहीं पढ़ें, जो भी आप पढ़ेंगे आखिरी रिजल्ट डिसाइड करोगे। तुमको जितना ताकत है पढ़ने के लिए उसको सब इस्तेमाल कर दो। आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है। रिजल्ट का टेंशन मत लो कि बोल रिजल्ट कैसा आएगा। जो भी काम हंड्रेड परसेंट से करते हैं सो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आता है। अपना अंदर इतना विश्वास रखो कि अपना क्लास में पूरा टॉप कर देंगे। आप इतने मेहनत करिए कि अपना क्लास में टॉप करिए और अपना माँ बाप को नाम ऊंचा करिए।
आपको मेरे दादी जी के नुस्खे कैसे लगे? और ये मेरी ओरिजिनल दादी है और आपको इनके नुस्खे कैसे लग रहे हैं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.